नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का Competition Community में। मैं हूं आनंद कुमार और आज के इस वीडियो में हम लोग इस सप्ताह का छत्तीसगढ़ करंट अफेयर एनालिसिस करेंगे। हालांकि ये छत्तीसगढ़ साप्ताहिक करंट अफेयर वाला वीडियो आपको सोमवार को मिल जाना चाहिए था, लेकिन हालात किस प्रकार से हैं इस सब से आप बहुत अच्छी तरह से वाकिफ़ हो, तो घर से ही ये करंट अफेयर का वीडियो मैं आप लोगों तक पहुंचा रहा हूं। लास्ट टाइम हमने I think 16 मार्च तक के छत्तीसगढ़ करंट अफेयर को एनालिसिस किया था। आज के इस वीडियो में हम लोग 17 मार्च से लेकर आज तक यानी कि 26 मार्च तक के छत्तीसगढ़ के जितने इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उन सबका यहाँ पर एनालिसिस करने जा रहे हैं। शुरुआत करूंगा, लेकिन उससे पहले कुछ जो महत्वपूर्ण जानकारी है मैं आपको दे दूं कि अगर आप घर बैठे अपने समय को बेहतर तरीके से यूटिलाइज करना चाहते हो या आप CGPSC की तैयारी करने का सोच रहे हो या कर रहे हो तो आप हमारे मोबाइल कोर्स से जुड़ सकते हो। वेबसाइट पर आप विजिट कीजिए competition community dot com search करके वहाँ पर मोबाइल कोर्स से जुड़ी सारी जानकारी लीजिए। 25% का ऑफ है, सिर्फ इकतीस सौ पचास रुपये में वो अवेलेबल है। अधिक जानकारी के लिए आप इस दिए गए नंबर पर कॉल करके मोबाइल कोर्स से आप बेहतर तरीके से घर में बैठकर अपनी तैयारी को निरंतर जारी रख सकते हैं, यानी कि आपकी कंसिस्टेंसी ब्रेक ना होने दे, तो आप मोबाइल कोर्स के माध्यम से घर बैठे बहुत आसानी से तैयारी कर सकते हो। दूसरी जो महत्वपूर्ण जानकारी ये है कि हम जो भी करंट अफेयर यहाँ पर एनालिसिस कर रहे थे तो करंट अफेयर निरंतर जो है आपका वो जारी रहेगा। इसके अलावा और भी कुछ प्रयास होते हैं तो वो आप तक ज़रूर उपलब्ध करवाया जाएगा। और घर बैठे आप मेंस प्रोग्राम से भी जुड़ सकते हो। अगर घर बैठे test series अटेम्प्ट करना चाहते हो तो भी हमारी वेबसाइट पे अवेलेबल है test series, वहाँ भी विजिट कर सकते हो। तो चलिए, कुल मिलाकर अगर आप चाहते हो कि बेहतर तरीके से आप अपने समय को यूटिलाइज़ कर सको घर पे, तो हमारी वेबसाइट पर विजिट करें और जो भी मटेरियल अवेलेबल है वहाँ पर उसका लाभ उठाएं। चलिए शुरुआत करते हैं। और जो हम हर वीडियो में जो क्वेश्चन डिस्कस किया करते थे, जो भी क्वेश्चन आप लोगों को दिया जाता था, वो क्वेश्चन आज यहाँ पर नहीं दिया जाएगा। हालांकि आने वाले समय पे जितने भी क्वेश्चंस होंगे सभी इकट्ठा करके हम लोग यहाँ पर एनालिसिस कर लेंगे। तो शुरुआत करते हैं हम लोग आज का एनालिसिस। सबसे पहला जो हमारा टॉपिक है कोरोना वायरस से शुरुआत करते हैं कि आप लोगों को पता है कि कोरोना वायरस से हालात किस प्रकार से पूरे देश में है, पूरी दुनिया में है। एक जंग लड़ रहा है अपने आप से हर एक इंसान इस वायरस से। तो छत्तीसगढ़ की स्थिति भी किस प्रकार से है उस पर भी हम एनालिसिस कर लेते हैं। हालांकि हो सकता है ये टॉपिक आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट ना हो, लेकिन व्यक्तिगत तौर पे आपको ये जानना बहुत ज़रूरी है कि छत्तीसगढ़ में कोरोना वायरस से हालात अभी किस प्रकार से हैं। हालांकि पूरे देश में लॉकडाउन कर दिया गया है, छत्तीसगढ़ में भी लॉकडाउन किया गया है और छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा केंद्र सरकार के साथ मिलकर विशेष प्रकार से पहल भी किया जा रहा है कि लोगों को तकलीफ ना हो, गरीबों को तकलीफ ना हो, या फिर जो मेडिकल सुविधाएं हैं उसमें किसी प्रकार से कमी ना हो, तो इसलिए सरकार द्वारा प्रयास किए भी जा रहे हैं। जब मैं अभी ये वीडियो बना रहा हूं तो अभी तक छत्तीसगढ़ में टोटल कोरोना वायरस से संक्रमित लोगों की संख्या जो पॉजिटिव केसेस आए हैं वो छः मिल चुके हैं। आपके तीन रायपुर में मिले हैं, भिलाई में एक केस मिला है, बिलासपुर में एक केस मिला है, इसके अलावा एक राजनांदगांव में मिला है।
इसके अलावा अगर मैं पूरी दुनिया की स्थिति इस समय आपको बताऊं कि कोरोना वायरस से किस प्रकार से है, तो पूरी दुनिया में अभी तक जो पॉजिटिव केसेस मिले हैं जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं चार लाख अठहत्तर हज़ार दो सौ अट्ठाईस, और जिसमें से इक्कीस हज़ार पाँच सौ चौबीस लोगों की डेथ हो चुकी है और रिकवरी भी बहुत सारे लोगों ने किए हैं जिनके नंबर है एक लाख चौदह हज़ार आठ सौ बाईस। तो आप देख सकते हो कि पूरी दुनिया में किस प्रकार से एक महामारी फैला हुआ है। तो आप लोगों के लिए मेरा एक ही संदेश है कि सरकार द्वारा जो भी निर्देश जारी किया जा रहा है उसका पालन करें, घर में रहें। देशभक्ति दिखाने का बहुत अच्छा मौका है, तो घर में रहकर आप अपनी देश, अपनी दुनिया और मानवता की रक्षा करें। ठीक है, चलिए इसके बाद ये हो गया पहला टॉपिक जो बेसिक जानकारी थी कोरोना वायरस से रिलेटेड, छत्तीसगढ़ का सिचुएशन किस प्रकार से है। एक बात और बता दूं कि छत्तीसगढ़ में 200 से अधिक जो है सैंपल टेस्ट किया जा चुका है और 200 में से 6 पॉजिटिव केसेस मिले हैं। ठीक है, इसके बाद जो हमारा सेकंड टॉपिक है वो है राज्यसभा चुनाव 2019 से रिलेटेड। जैसा मैंने एक क्वेश्चन बनाया भी था, राज्यसभा में किस प्रकार से इलेक्शन होते हैं, किस प्रकार से चुनाव होता है, आप चाहो तो वीडियो इस आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हो। तो राज्यसभा चुनाव 2019 से रिलेटेड छत्तीसगढ़ के संदर्भ में क्या जानकारी है, तो जानकारी ये है कि जैसा कि आपको पता है कि छत्तीसगढ़ में राज्यसभा की पाँच सीटें हैं और यह पाँच सीट जो है 9 अप्रैल 2020 को खाली हो रही है, पाँच सीट में से दो सीट, और वो दो, दो सीट पर चुनाव होना था 26 मार्च को, लेकिन भाजपा की तरफ से कोई भी प्रत्याशी खड़ा नहीं किया गया। तो ऐसा माना जा रहा है कि जो दोनों प्रत्याशी हैं राज्यसभा के वो निर्विरोध चुन लिए जाएंगे। हालांकि जो राज्यसभा का चुनाव था वो पोस्टपोन कर दिया गया था। तो आपको पता होना चाहिए कि ये दो सीट पर कौन जो है वो प्रत्याशी थे छत्तीसगढ़ से। एक नाम है फूलो देवी नेताम और दूसरा नाम है के टी सिंह तुलसी। ये दोनों प्रत्याशी हैं इस साल राज्यसभा चुनाव से। अब यहाँ पर हम लोग बात कर लेते हैं, जैसा आपको पता है कि छत्तीसगढ़ में राज्यसभा की पाँच सीटें हैं और ये पांच सांसद कौन है छत्तीसगढ़ राज्यसभा से, इनके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। पहला नाम है मोतीलाल वोरा जो कि 2014 में बने थे, इनका कार्यकाल 9 अप्रैल को खत्म हो रहा है। दूसरा नाम है रणविजय सिंह जुदेव, 2014 से ये भी हैं, इनका भी कार्यकाल जो है 9 अप्रैल को खत्म हो रहा है। तो इन दोनों की जगह पर ही कौन चुनकर जाएंगे, फूलो देवी नेताम और के टी सिंह तुलसी। दोनों का नाम याद रखिएगा, प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है और मेंस के लिए कि राज्यसभा में सांसदों का चुनाव किस प्रकार से होता है जानने के लिए आई बटन पर क्लिक करके जान सकते हैं। इसके अलावा छत्तीसगढ़ से राज्यसभा सांसद और कौन है, तो एक है रामविचार नेताम जिनका कार्यकाल 2022 में खत्म होगा, एक है छाया वर्मा जिनका कार्यकाल 2022 में ही खत्म होगा और एक है सरोज पांडे जिनका कार्यकाल जो है 2024 में खत्म होगा। तो ये हमारा पहला टॉपिक था छत्तीसगढ़ के संदर्भ में राज्यसभा चुनाव 2019 से संबंधित। क्लियर है? चलिए नोट करते चलिएगा क्योंकि यहाँ पर स्क्रीनशॉट लेने के लिए आपके पास में कुछ है नहीं, तो आप जैसे जैसे नोट करते चलोगे आपके लिए बेहतर होगा, याद करने में बाद में आसानी होगा। इसके बाद जो हमारा दूसरा टॉपिक है वो है गिलेटिन बजट से रिलेटेड। बहुत हद तक संभावना है कि छत्तीसगढ़ में गिलेटिन बजट जो है वो पास किया जाएगा। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ और क्या होता है गिलेटिन बजट में आपको बताने वाला हूँ यहाँ पर। देखिए, हमारा जो बजट सत्र है वो चल रहा था, लेकिन बजट सत्र का 80% काम बचा हुआ था, बजट प्रस्तुत हो गया था, लेकिन कोरोना वायरस की वजह से जो बजट का सत्र था वो 26 मार्च तक के लिए टाल दिया गया था। लेकिन जिस प्रकार से देश में हालात हैं, जिस प्रकार से पूरे देश में लॉकडाउन किया गया है, तो 26 मार्च से आपका जो विधानसभा का सत्र है वो तो चालू होगा नहीं, लेकिन जो भी विभागों का बजट आवंटन किया गया था उन बजट विभागों में बजट पहुंचाना बहुत ज़रूरी है। अगर बजट नहीं पहुंचेगा तो काम कैसे होगा? और आप सभी को तो बहुत अच्छी तरीके से पता ही है कि संसदीय व्यवस्था में बजट जो है वो उसका पूरा अधिकार जो है विधानसभा के पास में होता है, बजट पर चर्चा होता है, फिर अगर बजट में किसी प्रकार से कोई संशोधन होता है तो संशोधन करके फाइनल जो है वो अनुमोदन कर दिया जाता है विभागों का। छत्तीसगढ़ में आपको पता है कि टोटल चौवन विभाग हैं जो कि तेरह मंत्रालयों में बटा हुआ है। तो अब सवाल यहाँ पर यह आता है कि गिलोटिन बजट आखिर होता क्या है? गिलोटिन बजट ही वो बजट होता है जिस पर चर्चा के बिना ही उसे सिर्फ मतदान के जरिए पास कर दिया जाता है। तो यहाँ पर बहुत अधिक तक संभावना है कि छत्तीसगढ़ में का जो बजट है उस पर चर्चा ना हो और इसे सिर्फ मतदान के जरिए ही पास कर दिया जाएगा, विभागों का बजट जो है वो आवंटित कर दिया जाएगा। तो ये गिलोटिन बजट से रिलेटेड यहाँ पर याद रखिएगा, प्रीलिम्स में आपसे क्वेश्चन यहाँ पर गिलोटिन बजट से रिलेटेड भी पूछा जा सकता है। चलिए इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट का टॉपिक है, हाल ही में भारत सरकार के स्वास्थ्य एवं पर्यावरण कल्याण मंत्रालय द्वारा छत्तीसगढ़ में तीन नए मेडिकल कॉलेज की स्थापना हेतु मंजूरी दे दिया गया है। ध्यान से सुनिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। हाल ही में भारत सरकार के स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा छत्तीसगढ़ में तीन नए मेडिकल कॉलेज की स्थापना की मंजूरी दे दी गई है। एक मेडिकल कॉलेज आपका बनेगा कोरबा में, एक मेडिकल कॉलेज आपका बनेगा महासमुंद में और एक मेडिकल कॉलेज आपका बनेगा कांकेर में। इस तरह से छत्तीसगढ़ में तीन नए मेडिकल कॉलेज बनने वाले हैं। इसके लिए जो लागत तीनों मेडिकल कॉलेज का होगा वो 325 करोड़ रुपए का होगा और इस 325 करोड़ रुपए में से 60 परसेंट जो फंड है वो केंद्र सरकार देगी और 40 परसेंट का जो फंडिंग है वो राज्य सरकार की तरफ से किया जाएगा। आपके लिए यहाँ पर एक सवाल है कि प्रदेश में सरकारी मेडिकल कॉलेजों की संख्या कितनी है वर्तमान समय में, तो नीचे कमेंट करके आप कमेंट यहाँ पर कर सकते हो। चलिए इसके बाद जो हमारा अगला टॉपिक है, मनरेगा मजदूरों के दर में वृद्धि की गई है। यानी कि जो मनरेगा मजदूर होते हैं और जो भी उनका प्रतिदिन जो मजदूरी दिया जाता है उस दर में वृद्धि की गई है। अभी तक इस चालू वित्तीय वर्ष में जो मजदूरी दर था मनरेगा में छत्तीसगढ़ में वो एक सौ रुपये था, लेकिन इसमें चौदह रुपये की बढ़ोतरी की गई है और यह दर जो है अब पहुंच गया है एक सौ नब्बे रुपये, यानी कि प्रतिदिन 2020 और 21 फाइनेंशियल ईयर से मनरेगा मजदूरों को जो है वो एक सौ नब्बे रुपये प्रतिदिन मिला करेगा। प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट टॉपिक हो सकता है, इसलिए बस ध्यान रखिएगा, इतना ध्यान रखिएगा कि एक सौ छिहत्तर रुपये से बढ़ाकर इस फाइनेंशियल ईयर में यानी कि 2020 और 21 में अब एक सौ नब्बे रुपये मिलेगा और चौदह रुपये की बढ़ोतरी हुई है। ठीक है, चलिए इसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक है, गरीब परिवारों को इस कोरोना वायरस के महामारी में गरीब परिवारों को यहाँ पर राहत दिया गया है और छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा फैसला लिया गया है कि अप्रैल और मई महीनों का जो चावल वितरण कार्यक्रम होता है वो गरीब परिवारों को बिल्कुल निःशुल्क दिया जाएगा, यानी कि उनसे किसी भी प्रकार से कोई पैसा नहीं लिया जाएगा। छोटी सी इन्फॉर्मेशन है, आप यहाँ पर बिल्कुल इस बारे में जान सकते हो। एक बात मैं आप लोगों से और कहना चाहूँगा आगे बढ़ने से पहले कि अगर आप सक्षम हैं और अगर आप चाहते हैं लोगों की मदद करना तो आप मुख्यमंत्री सहायता कोष में डोनेट कर सकते हैं। अगर आप सक्षम हो तो बिल्कुल कर सकते हो, हालांकि आप सौ रुपये ही क्यों ना करो, लेकिन करना चाहिए। आपकी जो ये राशि है मुख्यमंत्री सहायता कोष की मदद से उन लोगों तक पहुंचेगा जो डेली ठेला लगाया करते थे, जो डेली दिनचर्या जो उनका होता था उसी से वो रोजी रोटी कमाते थे, तो उन लोगों तक मदद पहुंच पाएगा। तो मेरा भी आपसे निवेदन है कि अगर आप सक्षम हैं तो बिल्कुल मुख्यमंत्री सहायता कोष में डोनेट कर सकते हैं, सौ रुपये ही क्यों ना करो, लेकिन करना चाहिए। ठीक है, इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट का टॉपिक है वो इथेनॉल प्लांट से रिलेटेड है। हम लोग बार बार सुन रहे थे कि छत्तीसगढ़ ने अपने इंडस्ट्रियल पॉलिसी में भी एथेनॉल प्लांट की बात की थी, केंद्र सरकार से भी बार बार गुहार लगाया जा रहा था कि छत्तीसगढ़ में एथेनॉल प्लांट लगाने की अनुमति दिया जाए। तो अब कुछ जगहों पर इथेनॉल प्लांट लगाने के लिए प्रदेश सरकार ने हाल ही के कैबिनेट बैठक में मंजूरी दी है। ये इथेनॉल प्लांट लगाया जाएगा सबसे पहला सहकारी शक्कर कारखाना जो आपका कवर्धा में है वहाँ, दूसरा पंडरिया में लगाया जाएगा, तीसरा बालोद में लगाया जाएगा और चौथा जो है आपका एथेनॉल प्लांट अंबिकापुर में लगाया जाएगा। अगर थोड़ा सा बेसिक हम लोग यहाँ पर बात करें तो छत्तीसगढ़ में आपको पता है कि धान का उत्पादन किस कदर होता है। छत्तीसगढ़ में धान उत्पादन ले लें तो लगभग 85 लाख मीट्रिक टन जो है आ, सरकार यहाँ पर परचेस करने वाली है। आ, धान को परचेस करती है हर साल, लगभग पिछले साल भी लगभग इतना ही किया गया था, लक्ष्य भी इतना ही होता है। तो इसमें से जो 30 लाख मीट्रिक टन है वो तो प्रदेश सरकार खुद यूज़ करता है, यहाँ की जनता यूज़ करती है, या फिर प्रदेश सरकार का जो खपत होता है वो हो जाता है। इसके अलावा जो बाकी धान बच जाता है या तो केंद्र सरकार खरीद लेती है या तो फिर राज्य सरकार के पास में स्टॉक रहता है। अब उस धान का क्या किया जाए तो एक छत्तीसगढ़ सरकार ने बेहतर विकल्प है कि वो एथेनॉल प्लांट लगा के पेट्रोल में ब्लेंडिंग के लिए जो है एथेनॉल प्लांट लगाया, उससे किसानों की आमदनी भी बढ़ सकती है, प्रदेश सरकार को भी मुनाफा हो सकता है और इन्वायरमेंट को भी बेनिफिट मिल सकता है। तो इसीलिए राज्य सरकार का पूरा कोशिश था कि प्रदेश में एथेनॉल प्लांट लगाया जाए। चार जगह पे मंजूरी मिला है, नाम याद रखिएगा, सहकारी शक्कर कारखाना आपका कवर्धा, दूसरा पंडरिया, तीसरा बालोद और चौथा अंबिकापुर। इसका आप मेंस में भी इस्तेमाल कर सकते हो इसके पॉइंट को। और इसके अलावा आप चाहो तो यहाँ से प्रीलिम्स के लिए भी तैयार कर सकते हो टॉपिक को। चलिए इसके बाद नेक्स्ट जो टॉपिक है हमारा, नवीन पर्यटन नीति 2020 का अनुमोदन किया गया है। हाल ही में केंद्रीय मंत्रिपरिषद की जो बैठक बैठी उसमें जो है नवीन पर्यटन नीति 2020 का अनुमोदन कर दिया गया है। ये अनुमोदन इसलिए किया गया है ताकि प्रदेश में इन्वेस्टमेंट को बढ़ाया जा सके, पर्यटन को बढ़ावा दिया जा सके, उद्योग स्तर पर पर्यटन को लेकर जाया जा सके, इसलिए नवीन पर्यटन नीति 2020 का अनुमोदन किया गया है यहाँ पर कैबिनेट की तरफ से। इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है। इसका एग्जाम्पल आप चाहो तो छत्तीसगढ़ जब इकॉनमी का सब्जेक्ट वहाँ पर पर्यटन से रिलेटेड सॉल्व कर रहे हो तो वहाँ पर भी आप इसका यूज़ कर सकते हो, प्रीलिम्स के लिए भी तैयार कर सकते हो कि हाल ही में मंत्रिपरिषद द्वारा छत्तीसगढ़ में नवीन पर्यटन नीति 2020 का अनुमोदन किया गया है, निवेश को बढ़ावा देने के लिए, छत्तीसगढ़ में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए और इसको उद्योग स्तर पर ले जाने के लिए। ठीक है, इसके बाद एक नेक्स्ट का टॉपिक है हमारा इंपॉर्टेंट है, छत्तीसगढ़ विश्वविद्यालय संशोधन विधेयक 2020। कुछ दिन पहले आपने न्यूज़ सुना होगा कि कुशाभाऊ ठाकरे पत्रकारिता विश्वविद्यालय में कुलपति नियुक्ति को लेकर राज्य सरकार और राज्यपाल के बीच में टकराव देखने को मिला। वो टकराव था कि राज्यपाल ने राज्य सरकार के बिना सिफारिश के कुशाभाऊ ठाकरे पत्रकारिता विश्वविद्यालय का कुलपति नियुक्त कर दिया था, क्योंकि इस अधिनियम में, छत्तीसगढ़ विश्वविद्यालय अधिनियम में ऐसा प्रावधान था, जिसके बाद प्रदेश सरकार ने इसमें संशोधन कर दिया है। और संशोधन इस प्रकार से किया गया है कि बिना मंत्री परिषद के सिफारिश के राज्यपाल अब किसी भी विश्वविद्यालय के कुलपति की नियुक्ति नहीं कर सकेंगी। ठीक है, किसी भी विश्वविद्यालय के कुलपति की नियुक्ति नहीं कर सकेंगी। नियुक्ति करने के लिए राज्य यानी कि मंत्रिपरिषद के सिफारिश की आवश्यकता होगी। तो ध्यान रखिएगा, छत्तीसगढ़ विश्वविद्यालय संशोधन विधेयक 2019 इंपॉर्टेंट हो सकता है आपके प्रीलिम्स के लिए। इसके अलावा कुशाभाऊ ठाकरे पत्रकारिता विश्वविद्यालय जो है उसका नाम बदलने का भी फैसला यहाँ पर प्रदेश सरकार द्वारा किया गया है। उसका नाम रखा जाएगा चंदूलाल चंद्राकर पत्रकारिता विश्वविद्यालय। कुशाभाऊ ठाकरे की जगह पर चंदूलाल चंद्राकर का नाम होगा। और इसके अलावा जो कामधेनु विश्वविद्यालय था आपका, उसका भी नाम बदला जाएगा और उसका नाम रखा जाएगा वासुदेव चंद्राकर कामधेनु विश्वविद्यालय। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा प्रीलिम्स के लिए ये टॉपिक इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। छत्तीसगढ़ विश्वविद्यालय संशोधन विधेयक 2020 भी ध्यान रखिएगा, अनुमोदन किया गया है और कुशाभाऊ ठाकरे का नाम बदला गया है वो भी ध्यान रखिएगा, और कामधेनु विश्वविद्यालय का नाम बदला गया है उसका भी आप लोग ध्यान रखिएगा। ठीक, चलिए इसके बाद हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। तो जो हमारा अगला टॉपिक है, देखिए ये जानना जरूरी है, ये जरूरी नहीं है कि आपसे यहाँ से प्रश्न पूछे, लेकिन फिर भी जानकारी आपको होना चाहिए। प्रदेश में पहली से लेकर आठवीं तक के परीक्षा जो थी उसको निरस्त कर दिया गया है, यानी कि अब बिना पढ़े ही बच्चे नाइन्थ क्लास में चले जाएंगे। सरकार का कहना है कि यहाँ पर सिलेबस कंप्लीट हो नहीं पाएगा और सिलेबस कंप्लीट नहीं हो पाएगा तो बच्चों का एग्जाम कैसे लिया जाएगा, और हालात आप लोगों को पता ही है कि कब सामान्य होगा ये भी कुछ कहा नहीं जा सकता। इसलिए पहली क्लास से लेकर आठवीं क्लास तक के बच्चे बिना परीक्षा दिए ही नाइन्थ क्लास में चले जाएंगे, यानी कि अगले क्लास में चले जाएंगे। इसके अलावा जो बोर्ड की परीक्षाएं हैं टेंथ और ट्वेल्थ, उसका भी परीक्षा निरस्त कर दिया गया है। दो दो पेपर दोनों के बचे हुए थे, इस पर भी आगे किस प्रकार से परीक्षा होगी इस पर भी बात किया जाएगा।
एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है पर बेसिक इन्फॉर्मेशन है, आप लोगों को पता होना चाहिए। ठीक है, तो इस तरह से हमारे पास सात से आठ टॉपिक थे जो कि इंपॉर्टेंट थे। इसके अलावा आज से मैं जो भी महत्वपूर्ण टॉपिक करंट अफेयर के होंगे, जो इंपॉर्टेंट होंगे, चाहे आपको व्यक्तिगत तौर पर जानना जरूरी हो, चाहे आपके एग्जाम के लिए जानना जरूरी हो, इन सब का एनालिसिस मैं आपको रेगुलर बेसिस पर करता रहूँगा। तो बहुत कोशिश करूँगा कि घर बैठे ही आपको बेहतर कंटेंट के साथ में परीक्षा की दृष्टि से व्यक्तिगत तौर पर जो आपको जानना जरूरी हो वो सारे मटेरियल्स या फिर सारे कंटेंट जो है वीडियोस के माध्यम से उपलब्ध करवाता रहूँ। और ध्यान रखिएगा, आप घर बैठे तैयारी कर सकते हो, हमारे मोबाइल कोर्स से जुड़कर वेबसाइट पर विजिट करके वहाँ पर जाकर जानकारी ले सकते हैं। सारी जानकारी वहाँ पर अवेलेबल है। आप इन दिए गए नंबर पर हमें कॉल भी कर सकते हो। वीडियोस को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। घर बैठकर इतना तो कर ही सकते हो, ठीक है। और रही बात आपकी तैयारी की, तो तैयारी से जुड़ी सारी कोशिशें हम घर से आपके लिए यहाँ से बैठकर ही करेंगे। तो घर में रहिए, सुरक्षित रहिए, अपनों का ख्याल रखिए, देश का ख्याल रखिए और पूरे विश्व पे जो मानवता पे खतरा पड़ा है, हम और आप साथ मिलकर उससे लड़कर ज़रूर बाहर निकलेंगे। तो आप सभी को एक बार फिर से कहता हूँ, घर में रहकर ही अपने समय को बेहतर तरीके से यूटिलाइज़ करें, सोचें कि आपको आगे करना क्या है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you, thank you very much.
CGPSC की संपूर्ण तैयारी के लिए Competition Community के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।